हम सब अमीर बनना चाहते हैं पर ये समझ नहीं आ पाता कि अमीर बना कैसे जाता है और फिर हम दुखी हो जाते हैं और जब इस दुनिया में जो अमीर लोग हैं उनको हम देखते हैं तो ये समझ नहीं पाते कि आखिर वो सब अमीर कैसे बने तो दोस्तों आज मैं आपको यही बताने की कोशिश करूँगा, आपने मुकेश अंबानी का नाम सुना होगा, जो भारत के सबसे अमीर लोगों के लिस्ट में शामिल है, उनकी संपत्ति का अंदाजा आप इसी से लगा सकते हैं, कि वो अपने बेटे अनन्त अंबानी की शादी में, केवल कुछ घंटों के पर आज किये हैं, और सिर्फ वही नहीं, बलकि अगर आप स्पोर्ट्स एंटर्टेनमेंट में इंट्रेस्ट रखते हैं, तब आप प्रसिध अमेरिकन रेसलर जॉन सीना को भी शामिल किया है, अब आप सोच सकते हैं, कि उनकी संपत्ति क्या हो सकती है, पर सवाल है, कि आखिर वो कौन सी चीज है, जो मुकेश अमबानी को इतनी कामियाबी तक पहुचाई है, तो आज मैं आपको वो पांच तरीके बताने की कोशिश करूँगा, जो उनकी सफलता के लिए एक बड़ी भूमिका निभाती है, बस दोस्तों, अंत तक हमारे साथ बने रहें, ताकि आपक कोई और विडियो इस टॉपिक पर न देखना पड़े, तो चलिए, शुरू करते हैं, पहली चीज, मुकेश अमबानी ने अपने सपनों को पूरा करने के लिए एक साफ लक्षे बनाया, और उसे पूरा करने के लिए एक तारिका खोजा, इसके बाद वे उसे हासिल करने के मार्ग एक ही होता है, निरंतर उनके उद्देश्य की और प्रगति करना और उसे पाने की इच्छा रखना, इस तरह उनका संकल्प और उनकी प्रेरणा उन्हें हर बाधा को पार करने की ताकत प्रदान करती रही, और यहीं उन्हें आज इस मुकाम पर पहुंचाया की वो इतने अमीर बने, इसी लिए दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने उद्वेश्य को तैय करना है, और फिर उसे पाने के लिए अपनी पूरी जान लगा देनी है, यकीन मानिये, आपको सकारात्मक परिणाम जरूर मिलेंगे, दुसरी चीज, कड़ी महनत, मुकेश अंबानी एक ऐसा नाम जिसने व्यापारिक दुनिया में नई मिसालें स्थापित की है, उन्होंने अपने जीवन के हर कदम पर अपनी महनत और समर्पन से अपने उद्देश्यों को हासिल किया, उनका जीवन एक प्रेरणा है, जिसमें संगर्ष, साहस और संकल्प की गहराई है, वे के लिए जाने जाते हैं, उनकी व्यवसाइक स्फूर्ती और सामर्थे ने न केवल उन्हें, बलकि उनकी कमपनी को भी वैश्विक पहचान दिलाई है, इन सब के पीछे जो सबसे बड़ी चीज है, वो है उनकी कड़ी महनत, इसलिए दोस्तों, मन्जिल पाने के लिए आप को हार्ड वर्क तो करनी पड़ेगी, एक बच्चे को अगर परीक्षा में फर्स्ट आना है, तो उसे पूरी महनत से पढ़ाई करनी ही पड़ेगी, उसी तरह अगर आपको अमीर होना है, तो उसके लिए भी आपको महनत तो करनी ही पड़ेगी, तीसरी चीज, बड़ा लक् प्राइक दिशा में अपने लक्षियों को स्पष्ट किया, बल्कि उन्होंने उन्हें हासिल करने के लिए निरंतर प्रयास किया। उनके लिए उच्च लक्ष निर्धारित करना सिर्फ एक सोचने का ढंग नहीं था, बल्कि एक द्रिढ संकल्प और अद्वितीय समर्थन प्रदान करने वाला कठोर महत्वपूर्ण स्थान है। उन्होंने अपनी द्रिढ संकल्प की साथ महनत और प्रयास के माध्यम से नए उच्च निर्धारित करके अपने लक्षियों को प्राप्त करने के लिए खुद को प्रेरित किया। इसलिए दोस्तों आपके जीवन में एक बड़ा लक्ष होना बहुत जरूरी है क्योंकि जिनके लक्ष बड़े नहीं होते उनकी काम्याबी भी बहुत बड़ी नहीं होती। इसलिए हमेशा बड़ा सोचे। चौथी चीज समर्पन और सामर्थिय। प्राप्त की है। उनका यह सामर्थिय और समर्पन हमें यह सिखाते हैं कि सफलता का मार्ग सिर्फ कटिनाईयों से नहीं, बल्कि अपने कार्य में पूरी इमान-दारी से और समर्पित दिल से काम करने में होता है इसी से हमें उन्होंने दिखाया है कि व्यावसाइक जीवन में सफलता प्राप्ट करने के लिए समर्पण और सामर्थ्य का संयमित मेल अनिवार्य होता है इसी लिए दोस्तों, अपने आपको इतना काबिल बनाओ कि सफलता तुम्हें खुद पास बुला ले पांच वी और आखिरी चीज प्रबंधन कौशल जी हाँ दोस्तों मुकेश अमबानी जी व्यापारिक दुनिया में अपने प्रबंधन कौशलों के लिए जाने जाते हैं जिन्होंने अपने क्शेत्र में खुद को अग्रणी बनाया है उनके प्रबंधन कौशल ने उन्हें उनके व्यावसाइक सफलता के मार्ग पर ले जाने में महत्वपूर्ण भूमी का निभाई है पहले तो उनका कुशल नेत्रित्व उन्हें व्यावसाइक समुदाय में विश्वसनीय और समर्थ नेता बनाता है उन्होंने अपनी कमपनी को विश्वसनीयता और विश्वसनीयता के साथ निर्मान किया है जो की अपने नेत्रित्व में उच्चतम मानकों की स्थापना करता है उनका रणनीतिक द्रिष्टिकोन भी अत्यंत महत्वपूर्ण है। वे विभिन बिजनेस अवसरों को चुनने और उन्हें व्यावसाइक लाभ में बदलने में माहिर है। और विकसित करने के लिए सुद्रण संगठनात्मक धांचे का निर्मान किया है। जिससे कि उनकी कमपनियां दिगज बन पाई है। इन सभी गुणों के साथ उनकी वित्तिय प्रबंधन क्षमता भी उनकी कामयाबी में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। उन्होंने अ प्रकार मुकेश अंबाणी जी के प्रबंधन कौशलों ने उन्हें न केवल व्यापारिक दुनिया में शीर्ष पर ले जाने में मदद की है बल्कि उन्हें एक प्रेरणा स्त्रोत भी बनाया है जिसे अन्य उद्यमियों का प्रेरणा स्रोत माना जाता है। उनका उदाहरं हमें यह सिखाता है कि सही नेत्रित्व और प्रबंधन समझ और प्रयास से हम किसी भी क्षेत्र में सफल हो सकते हैं, तो देखा आपने, दोस्तों, इन पांच चीजों को अपना कर आप भी अमर और सफल हो सकते हैं, याद रखिए, इस दुनिया में आपकी इच्छा शक्ती से बड़ी कोई चीज नहीं है, आपका हर एक विचार आपके जीवन को एक दिशा दे सकता है, बस आपको पूरी मेहनत से अपने लक्ष को और बढ़ना है, इसके बाद अमीर होने से आपको कोई नहीं रोक सकता है, तो उमीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी, अगर तो इसे लाइक करें और ऐसी ही वीडियो के लिए हमें सब्सक्राइब करें और कॉमेंट में बताएं कि आप क्या बनना चाहते हैं, धन्यवाद